मैं 12वीं का छात्र था, एक एवरेज स्टूडेंट हुआ करता था, तो उस समय मेरे को एडमिट कार्ड देने से स्कूल वालों ने मना कर दिया था। उनका ये कहना था कि अगर मेरे को 12वीं में बैठाया जाएगा तो मैं फेल हो जाऊंगा और स्कूल का नाम ख़राब होगा। जब बोर्ड के जब परिणाम आए तो मैंने one of the highest marks पूरे स्कूल में प्राप्त किए थे। जिन्होंने मुझे एडमिट कार्ड देने से मना किया था वही मेरे स्वागत के लिए माला लेके खड़े हुए थे और एक हाथ में स्वीट्स लेके खड़े हुए थे। और फिर मैंने इंडिया के जो टॉप मोस्ट मेडिकल कॉलेज है, मौलाना मेडिकल कॉलेज, वहाँ पे अपनी सीट सिक्योर करी। मैं क्योंकि एक गवर्नमेंट स्कूल का एक स्टूडेंट था, ना तो अंग्रेजी मेरे को अच्छी बोलनी आती थी, ना ही पर्सनैलिटी कुछ ज़्यादा अच्छी हुआ करती थी। वहाँ पे आते थे बड़े प्राइवेट स्कूल के बच्चे, एकदम फराटेदार इंग्लिश बोलने वाले। मतलब मैं अपने आप को उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाता था, अपने थॉट्स को या स्टूडेंट से मिलना हो, इन सब चीज़ों को। जब मैंने पहला अटैम्प्ट दिया तो पहले अटैम्प्ट में मेरा प्रीलिम्स भी क्लियर हो गया, फिर Mains भी क्लियर हो गया, इंटरव्यू भी क्लियर हो गया। तो लगा कि हाँ, सिविल सर्विस बहुत ईजी गेम है, ईजिली हो जाएगा। लेकिन जब फाइनल रिजल्ट आया तो फाइनल रिजल्ट में 10 मार्क्स से मैं कम रह गया था। अगला अटैम्प्ट दिया, उसमें मेरा Mains ही क्लियर नहीं हुआ। फिर उसका अगला अटैम्प्ट दिया तो उसमें प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं हुआ। तो मेरा तो रिवर्स प्रोसेस स्टार्ट हो गया था एक डिटोरेशन का। तो उस वक्त काफ़ी ज़्यादा दिमाग में आ गया था कि अब अटैम्प्ट नहीं देने हैं। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि लाइफ में आपको फेलियर्स आएंगे, फेलियर्स पे आपको रुकना नहीं है, उस फेलियर्स से आपको कुछ सीखना है और आगे बढ़ना है। नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर नितिन शाक्या और 2018 के UPSC Civil Services के परिणाम में मैंने सफलता हासिल करी है और ट्रेनिंग के बाद मैं एसडीएम असिस्टेंट कमिश्नर की पोस्ट पे नियुक्त होने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं जो कि काफ़ी बार लाइफ में फेलियर का सामना कर, करते हैं कि लाइफ में अगर फेलियर्स आएँ तो उन्हें पीछे नहीं हटना है। कंसिस्टेंसी अगर आपके उनके प्रयासों में है तो सफलता उन्हें ज़रूर मिलेगी। मैं 12वीं का छात्र था, एक एवरेज स्टूडेंट हुआ करता था, तो उस समय मेरे को एडमिट कार्ड देने से स्कूल वालों ने मना कर दिया था। उनका ये कहना था कि अगर मेरे को 12वीं में बैठाया जाएगा तो मैं फेल हो जाऊंगा और स्कूल का नाम ख़राब होगा। तो मेरी जो मदर थी वो हेडमास्टर से और प्रिंसिपल से मिलने गई, उनका काफ़ी ज़्यादा भरोसा दिया कि आप उनके शब्दों की की बेसिस पे मेरे को एटलीस्ट अपनी काबिलियत को साबित करने का मौका तो दें, एटलीस्ट मेरे को ट्वेल्थ में बैठने का मौका तो दें। तो काफ़ी जद्दोजहद के बाद, मेरे पेरेंट्स की काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद मेरे को एडमिट कार्ड मिला था ट्वेल्थ का। उस दिन जब मैं घर आया तो मैंने सोचा कि आखिर ऐसा क्या किया जाए कि जो मेरी मदर ने वहाँ पे कमिटमेंट करी है प्रिंसिपल से, टीचर से, उसकी एक इज्जत को बरकरार रखा जाए, क्योंकि अगर मैं ट्वेल्थ में फ़ेल हो जाता तो शायद मैं अपनी नज़रों से ही गिर जाता।
पूरी रात मैंने सोचा कि आखिर ऐसा क्या किया जाए। सुबह उठ के मैंने अपनी पूरी स्ट्रेटजी प्लान करी, स्ट्रेटजी बनाई कि आखिर ट्वेल्थ को अच्छे नंबर से कैसे पास किया जाएगा। स्ट्रेटजी दोस्तों बहुत टफ थी। ऑब्वियसली कुछ ही महीने बचे थे प्री बोर्ड से और बोर्ड के बीच में, और मेरे एक एवरेज स्टूडेंट रहा था। लेकिन वो कहते हैं ना कि हीरा जितना ज़्यादा घिसता है उतना ज़्यादा ही शाइन करता है, उतना ज़्यादा ही चमकता है। तो ऐसा ही मेरे साथ हुआ। जब बोर्ड के जब परिणाम आए तो मैंने one of the highest marks पूरे स्कूल में प्राप्त किए थे। और जब मैं अपने स्कूल गया तो वो जो प्रिंसिपल और जो टीचर थे जिन्होंने मुझे एडमिट कार्ड देने से मना किया था, वही मेरे स्वागत के लिए माला लेके खड़े हुए थे और एक हाथ में स्वीट्स लेके खड़े हुए थे। तो ये मेरी पहली असफलता थी, उसके बाद सफलता मिली मुझे। इसके बाद कुछ ही महीने बचे थे तो आगे कैरियर के बारे में सोचना था कि आप फ्यूचर में क्या करेंगे 12वीं के बाद। तो उस समय मेरे पास दो ही ऑप्शन थे, या तो मैं इंजीनियरिंग सर्विसेज में जाऊं या फिर डॉक्टरी के फील्ड में जाऊं। अब एवरेज स्टूडेंट था, फिर से मैंने एक स्ट्रेटजी बनाई कि आखिर कैसे मेडिकल और इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम क्रैक किया जाए। टाइम कम था तो एन सी ई आर टी तो क्योंकि मैंने पहले से पढ़ी हुई थी तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था कि मैं कुछ कर सकता हूँ। तो मैंने लास्ट के जो टेन ईयर्स थे उनको बहुत अच्छे से उसकी तैयारी करी, क्योंकि मुझे ये ये पता था कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो होते हैं टेन ईयर्स और एन सी ई आर टी में से आते हैं। तो मैंने अपना ये वाला जो पोर्शन था इसको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना लिया था। और जब मैंने जब इसका प्री पी एम टी का और इंजीनियरिंग सर्विसेज का रिज़ल्ट आया तो मेरा दोनों में ही सिलेक्शन हो गया था। और फिर मैंने इंडिया के जो टॉप मोस्ट मेडिकल कॉलेज है मौलाना मेडिकल कॉलेज, वहाँ पे अपनी सीट सिक्योर करी। तो अब मैं मौलाना मेडिकल कॉलेज पहुँच गया था। मैं क्योंकि एक गवर्नमेंट स्कूल का एक स्टूडेंट था, ना तो अंग्रेज़ी मेरे को अच्छी बोलनी आती थी, ना ही पर्सनैलिटी कुछ ज़्यादा अच्छी हुआ करती थी। वहाँ पे आते थे बड़े प्राइवेट स्कूल के बच्चे, एकदम फराटेदार इंग्लिश बोलने वाले। तो मतलब मैं अपने आप को उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाता था अपने थॉट्स को या स्टूडेंट से मिलना हो, इन सब चीज़ों को। तो क्लास रिप्रेजेंटेटिव की एक पोस्ट होती है जो हर एक कॉलेज में होती है, स्टूडेंट्स के जो बैचेस होते हैं उसमें। मैंने सोचा कि उसका नॉमिनेशन फाइल किया जाए और क्लास को रिप्रेजेंट किया जाए, लेकिन जो मेरा अपोनेंट था वो काफ़ी ज़्यादा फर्राटेदार इंग्लिश बोलता था और वेल ग्रूम्ड, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी वाला था। तो मेरे को हिम्मत ही नहीं हुई कि अपना नॉमिनेशन फाइल करूं। तो क्लास रिप्रेजेंटेटिव का भी नॉमिनेशन फाइल नहीं किया मैंने। लेकिन मन में हमेशा लगता रहा कि ए, मतलब कुछ तो करना है, कुछ एक बड़े स्केल पे कुछ करना है मेरे को। कुछ हिम्मत जुटाई, फिर वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है तो उसके लिए नॉमिनेशन मैंने फ़ाइल किया, किसी तरह से फाइल हो गया नॉमिनेशन। लेकिन हज़ार के करीब हमारे कॉलेज में स्टूडेंट होते हैं एमबीबीएस के, मौलाना मेडिकल कॉलेज में। तो मेरे को जो वोट्स मिले हार्डली दस वोट मिले थे मेरे को उस वक्त। वो कहते हैं ना जो जमानत जब्त होने वाली बात, तो वो चीज़ ही मेरे साथ हुई थी।
तो काफ़ी ज़्यादा मैं हताश हो गया था, निराश हो गया था। मैंने सोचा कि ये सब मेरे बस की बात नहीं है, मुझे ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। लेकिन फिर भी एक अंदर एक ऊर्जा थी कि शायद कुछ मैं कर कर जाऊँ ऐसा कि कॉलेज को रिप्रेजेंट करूँ बड़े स्केल पे। फिर वही मैंने जैसे ट्वेल्थ में अपनी स्ट्रेटजी बनाई थी, वैसे यहाँ बैठ के एक स्ट्रेटजी बनाई, हर एक स्टूडेंट से कोऑर्डिनेट किया, स्टूडेंट्स की बुक्स मार्क करी, सीनियर से बात करी, और फाइनली हर एक स्टूडेंट से मेरा वन टू वन कॉन्टैक्ट हो गया था। तो जो फिर मैंने वाइस प्रेसिडेंट का नहीं, प्रेसिडेंट का इलेक्शन का नॉमिनेशन फाइल किया और I secured one of the highest votes in the students union. तो मैं मौलाना मेडिकल कॉलेज का प्रेसिडेंट भी बना। अब कॉन्फिडेंस आ गया था कि हाँ, लाइफ में अगर स्ट्रगल आप करते हैं तो किसी भी फील्ड में आप पहुंच सकते हैं। आपको फेलियर आएगा स्टार्टिंग में, लेकिन आप पहुंच सकते हैं। फिर जब हमारी इंटर्नशिप की पोस्टिंग स्टार्ट हुई तो वहाँ पे हमने देखा कि काफ़ी सारे गरीब मरीज आते हैं, उनकी हम लोग हेल्थ के तौर पे तो हम लोग उनका इलाज कर रहे थे, लेकिन जो उनकी गरीबी थी या एम्प्लॉयमेंट थी या एजुकेशन थी, उस पर हम लोग कुछ ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहे थे बीइंग अ डॉक्टर। तो हम लोगों ने, बच्चों ने एक, जो इस कॉलेज के बच्चे थे, हम लोगों ने एक स्लम्स टू हार्वर्ड एक कैंपेन किया जिसमें बच्चों को हम लोग पढ़ाने लगे गरीबी वालों को। लेकिन फिर भी मैनेजमेंट की कमी लगती थी कि हाँ शायद कुछ कमी है, हमें कुछ लोगों को और इकट्ठा करना चाहिए, तो वो चीज़ें मैनेज नहीं हो पा रही थी। तो फिर मन किया कि Civil Services में आया जाए, क्योंकि एक IAS ऑफिसर जो होता है, एक कलेक्टर जो होता है, उसके पास काफ़ी ज़्यादा पावर होती है, काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज होते हैं। तो इस तरह से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई Civil Services के एग्ज़ाम के लिए। अब जब मैंने पहला अटैम्प्ट दिया तो पहले अटैम्प्ट में मेरा प्रीलिम्स भी क्लियर हो गया, फिर Mains भी क्लियर हो गया, इंटरव्यू भी क्लियर हो गया। तो लगा कि हाँ सिविल सर्विस बहुत ईजी गेम है, ईजिली हो जाएगा। लेकिन जब फाइनल रिज़ल्ट आया तो फाइनल रिज़ल्ट में दस मार्क्स से मैं कम रह गया था। अगला अटैम्प्ट दिया, उसमें मेरा Mains ही क्लियर नहीं हुआ। फिर उसका अगला अटैम्प्ट दिया तो उसमें प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं हुआ। तो मेरा तो रिवर्स प्रोसेस स्टार्ट हो गया था एक डिटोरेशन का। तो उस वक्त काफ़ी ज़्यादा दिमाग में आ गया था कि अब अटैम्प्ट नहीं देने हैं। फिर लेकिन घर वालों ने किसी तरह से कहा कि अब तू एक लास्ट अटैम्प्ट दे और पूरे जोश से दे, पूरी एनर्जी से दे, और उसके बाद देखी जाएगी, होता है हो, नहीं होता है, फिर उसके बाद अगले कैरियर का देखा जाएगा। तो वही चीज़ मैंने करी कि पूरी जी जान लगा दी, अपने घर वालों की हेल्प ली, अपने जो कलीग्स थे उनसे आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करी, और जो अपने मेंटोर्स थे, टीचर्स वगैरह थे, उनके डायरेक्टली कांटेक्ट में रहा। तो फाइनली मेरा UPSC में सिलेक्शन हुआ and I scored one of the highest marks in ethics and public administration. तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि लाइफ में आपको फेलियर्स आएंगे, फेलियर्स पे आपको रुकना नहीं है, उस फेलियर्स से आपको कुछ सीखना है और आगे बढ़ना है। तो आप भी हमेशा मोटिवेटेड रहिए, अपने लक्ष्य को अपने दिमाग में हमेशा बना के रहिए और कॉन्टीन्यूसली वर्क करिए, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। धन्यवाद।